अगर किसी दुकानदार के ग्राहक उसके वश में हो जाएं तो उस दुकानदार की तो बल्ले बल्ले हो जाए। तो आइए मैं आपका परिचय एक ऐसे भरोसेमंद और पॉवरफुल अमल से कराता हूँ कि जिसके इस्तेमाल से आप अपने ग्राहकों को अपने वश में कर सकते हैं। इतना ही नहीं, वो ऐसा वश में होंगे कि जो भी ख़रीदारी करेंगे उस दुकानदार से ही करेंगे और जो भी कारोबार का मसला करेंगे उस दुकानदार से ही करेंगे। और इतना ही नहीं, वो दूसरों को भी उस दुकान पर जाने की सलाह देंगे और उस दुकान पर जाने को कहेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के आखिर तक। बात करते हैं इस बेमिसाल और ज़बरदस्त फ़ायदे वाले अमल के बारे में डिटेल के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मेरा नाम है kalim ali और आप देख रहे हैं Tilismi Duniya. Tilismi Duniya चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जिन लोगों ने Tilismi Duniya चैनल को सब्सक्राइब किया है मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं आपकी खिदमत में ऐसी ही वीडियोस पेश करता रहता हूं। साथियों, अगर किसी दुकानदार या किसी कारोबारी का काम ना चल रहा हो और ग्राहक ना आ रहे हों तो उसके लिए ये अमल बड़े काम का है। इस अमल के ज़रिए वो अपने कारोबार को, अपनी दुकान को कई गुना मुनाफे में डाल सकता है, कई गुना मुनाफा कमा सकता है, अपने कारोबार को कई गुना बढ़ा सकता है। जाहिर सी बात है, जिस दुकानदार के ग्राहक उसके वश में होंगे, ऐसा वश में होंगे कि वो कहीं और नहीं जाएंगे और दूसरों को भी उस दुकान पर लाएंगे, तो कितना बड़ा फ़ायदा होगा और दुकान कितनी चलेगी, कारोबार कितना फलेगा फूलेगा। तो आइए सबसे पहले मैं आपको ये अमल बता दूं, उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा इस अमल से संबंधित एक बहुत ज़रूरी बात कि जिस पे अमल करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो अमल बहुत ही सीधा सादा और सिंपल है। वो ये है कि सुबह सवेरे बाद नमाज फ़जर बावज़ू हो जाइए और एक गिलास पानी लीजिए, एक गिलास पानी लीजिए और इस तिलिस्म को जो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस तिलिस्म को आपने 300 मरतबा पढ़ना है, 300 बार पढ़ना है और एकदम यकीन कामिल के साथ, दिल की गहराई के साथ, एकदम खुलूस मोहब्बत के साथ पढ़िए। 300 बार पढ़िए, अव्वल आखिर ग्यारह ग्यारह मरतबा दुरूद शरीफ पढ़िए। अब आपने उस एक गिलास पानी में इसको दम कर देना है, फूंक मारना है और वो पानी बड़ी हिफाजत से संभाल कर रख लेना है। अब जहाँ पर आपकी दुकान है, जहाँ पे ख़रीदारी होती है, जहाँ पे ग्राहक आते हैं, वहाँ पे आपने पानी का एक गैलन रखना है, जो आर ओ वाटर होता है, फ़िल्टर वाटर होता है, टैप नल का लगा हुआ और डिस्पोजेबल गिलास भी वहाँ रख दीजिए। और हो सके तो आप कुछ मीठा या कुछ नमकीन या दोनों आप दुकान पर रख दीजिए और आने वाले और उस गैलन में आपने उस पानी को जो आपने गिलास में दम किया है तिलिस्म पढ़ के, उस पानी को, एक गिलास पानी को उस डब्बे में, इस गैलन में मिला देना है बस। अब आपने क्या करना है कि कोई भी ख़रीदारी के लिए आए उसको आप ये पानी किसी भी सूरत पिलाइए, या कि उसको ये कहिए कि मेरी फला खुशी में मैंने ये रखा है। उसके, उसका तरीका मैं आपको बता रहा हूँ पिलाने का कि कैसे पिलाया जाएगा। आप कोई भी खुशी का इजहार करके उसे कह सकते हैं कि आप पानी पीजिए, मिठाई लीजिए, या कोई डायबिटिक है तो उसको नमकीन खिलाइए और पानी पिलाइए। उस गैलन का जिसमें आपने दमशुदा पानी डाला है, उस गैलन के पानी का एक कतरा, एक बूंद भी अगर किसी के हलक से, गले से उतर गया तो वो दुकानदार का होकर रहेगा, वो ग्राहक दुकानदार के वश में हो जाएगा। जो भी ख़रीदारी करेगा उस दुकानदार से ही करेगा और जो कारोबार का मसला होगा उसका वो उस दुकानदार से ही पूछेगा। यहाँ तक कि वो अपने घर वालों, पड़ोसियों, दोस्तों को भी उस दुकान पर जाने की सलाह देगा। इतना पॉवरफुल और बड़ा ही भरोसेमंद अमल है ये। इसको चाहिए कि बड़े बड़ी ही होशियारी के साथ, बहुत ही जो है सावधानी के साथ, बड़ी अच्छाई के साथ किया जाए। और अगर इसको आप हफ्ते में या तीसरे दिन रिपीट करते हैं तो ये तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। और वो जो ज़रूरी बात है जिसको आपने एक ध्यान में रखना है, बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखना है, वो ये है कि जिस दुकानदार ने ये अमल किया उसकी पूरी ज़िम्मेदारी होती है कि वो अपने ग्राहकों की पूरी पूरी ज़िम्मेदारी ले, पूरा पूरा उनका ख्याल रखे, उनके साथ पूरी तरह से वफादार रहे, उनके साथ किसी भी तरह का छल कपट ना करे, उनको अपना लेवल बेस्ट दे। अगर आप लेवल बेस्ट देंगे और उनके साथ वफादार रहेंगे, उनके साथ वफा से पेश आएंगे तो आपके कारोबार में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होगी, आप पीछे मुड़कर नहीं देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अभी मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, उपाय नुस्खे के साथ। तब तक खुश रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Tilismi Duniya चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अस्सलामुअलैकुम, आदाब।